सौ रुपये होंगे तो पचास पचास रुपये ही मिले होंगे शायद, या फिफ्टी फाइव फोर्टी फाइव रहा होगा ऐसा। लेकिन एक व्यक्ति ने पचास रुपये को उठा के कहाँ तक पहुँचा दिया और दूसरा व्यक्ति को वही पचास रुपये थे, उसने शायद उसको उस, वो वैल्यू नहीं दिया जो वैल्यू उसका, उसके बड़े भाई ने दिलाया।
Mukesh Ambani की खासियत क्या है? Other than the fact that मतलब उन्होंने जियो स्टार्ट किया, आपके अकॉर्डिंग उन्हें इतनी ज़्यादा सफलता क्यों मिली है?
मुझे एक बहुत अच्छी बात लगती है उनकी, मैं एक इंटरव्यू सुन रहा था उनका आज से, जब जब उन्होंने जियो लॉन्च किया था तो एयरटेल, वोडाफोन, आइडिया बहुत बहुत प्रॉब्लम हो गया इन सारी बड़ी कंपनीज़ को। तो बहुत सारे लोगों का नौकरी चला गया you know merger हो गए तो नौकरी चला गया। अब एक ही एरिया में तीन स्टोर हैं, वोडाफोन का भी है, एयरटेल का भी है और आइडिया का भी है। मर्जर हुए तो तीन का एक स्टोर हो गया या चार के दो स्टोर हो गए, तो नौकरी तो गई you know.
जी।
तो किसी जर्नलिस्ट ने उनसे पूछा कि आपने तो बहुत लोगों की नौकरी ख़राब कर दी, आपकी वजह से तो बहुत लोगों की नौकरी चली गई, you know, बड़े सारे ऑफिस बंद हो गए। अब एक ऑफिस से ना जाने कितने लोगों का रोजगार चलता था, और चाय वाला भी चाय पिला रहा है, मतलब कितने सारे लोग उससे एक ऑफिस के साथ अपना जीविका चलाते थे, बट बिकॉज ऑफ यू कि कितने लोगों का नुकसान हुआ।
हम्म। हम्म।
तो उनकी एक लाइन मुझे अभी बहुत अच्छे से याद है, उन्होंने कहा कि एंड कस्टमर को फ़ायदा हुआ क्या नुकसान?
हम्म।
I am talking about end customer,
हम्म।
कि जो आखिरी का कस्टमर है उसको फ़ायदा हुआ इससे या लॉस। तो उसने बोला एंड कस्टमर को तो फ़ायदा हुआ कि वो टू जी बी डेटा के पाँच सौ रुपये देता था, आज वो एब्सोल्युटली फ्री है। तो उसने बोला I am talking about end customer, I am working for a end customer, मुझे बाकी लोगों से कोई कंसर्न नहीं है। अगर एंड कस्टमर को आज फ़ायदा है तो बाकी लोग फ़ायदा उठा ही लेंगे एक दिन।
हम्म। मैंने जियो के बारे में बहुत ज़्यादा रूमर्स सुने हैं जो मैं आज इस पॉडकास्ट में शेयर करूंगा, पर ये सिर्फ रूमर्स है तो take it at your own risk. पर कहा जाता है कि दुनिया के जितने भी फ्यूचरिस्टिक टेक्नोलॉजीज हैं उनके प्रोटोटाइप्स जियो अब घनसोली में डेवलप कर रहे हैं।
हम्म
घनसोली मुंबई के बाहर का एक जस्ट बाहर एक इलाका है न्यू बॉम्बे में, जहाँ बेसिकली रिलायंस ने लैंड खरीदा, बहुत बड़ा एक रिलायंस का कॉर्पोरेट पार्क बनाया और उसमें कुछ ऐसे बिल्डिंग्स हैं जो सॉर्ट ऑफ कॉर्डन्ड ऑफ है, जहाँ बहुत लिमिटेड लोगों को एंट्री मिलती है।
अच्छा,
एंड ऑफन ये लोग एक्सपैट्स होते हैं, मतलब दूसरे कंट्रीज़ के सिटीजन्स होते हैं और किसी को कुछ नहीं पता कि अंदर क्या बन रहा है।
क्या हो रहा है?
बट द रूमर्स आर कि पहले तो ये फ्यूचर टेक डेवलप कर रहे हैं of all sorts, be it three D printing, be it artificial intelligence related apps, be it web three, कोई भी फ्यूचर टेक्नोलॉजी ले लो वहाँ।